हेलो दोस्तों नमस्कार मैं अर्मान शेवलिया एक बार प्राइश आपके अपने यूट्यूग चैनल टेक्निकल हनुआन प्राइब करते हैं और इस वीडियो में बात करेंगे आधार को लेकर जो नहीं अपडेट जारी किए उसके बारे में आपको बताएंगे इस वीडियो में आपको पूरी जान कर देंगे वीडियो कर साथ बेनी वीडियो को बिनना इसकिप के आपको इस वीडियो में और पीस्टी जारी की है ज पहल है अप सोच रहे होंगे कि अधार कार में मुबाइल नम् मर जो है वो link कैसी होगा घर बेटे यह जो process है वो क्या रहेगी वो आपको थोड़ी सी information दे देते हैं इसके बारे में तो आपके आधारकाड में mobile number link करवाने की process यह रहेगी कि आप online UID की website से request लगाएंगे उसके बाद में आपके जो nearest post office है जो डाग घर है वहाँ से आपका postman आपके घर पे आएगा और उसके बाद में आपकी biometric लेगा और उसके बाद में आपका mobile number change कर दिया रहेगा तो यह प्रोसेज रहने वाली है तो यहाँ पर इंडिया के अंदर यह launch कर दिया है अब यहाँ पर यह service जल्द ही post office हो पर काम करने लग जाएगी और इंडियन post office के जो postman है डागर है वह यहाँ पर आतारकाड में अधारकाड इंड्रोल्मेंट सेंडर लोगों का पहुंचना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और उनको काफी एस्विदा होती है इनके चलते यह एक अच्छी स्विदा है यहाँ पर नियर सभी के पास में आसपास post office आपको देखने को मिल जाता है और वहाँ से वो यह स्व अधार करोना सायता या जोब भी है या फिर आप इमीतर CAC वेली है तो इनसे समझेती है आप अपडेट पना चाहते हैं तो एक मातर यूटूब चैनल यह है इसे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और गंटी वाला निशान वह जरूर दबाएं और वीडियो को शेर आपको ज अधार कार्ड में मुबाइल नेमर अपडेट पोस्ट ओपिस से अपडेट जो नुई जहाब हो यहाँ पर आप किलिक करेंगे तो जैसे आप अपडेट पर किलिक करेंगे तो आपको सबसे पहले यहाँ पर उपर यूपर आपको एक लिंक दिखाए देगा यहाँ पर पोस्ट में आपके घर आकर आपका मुबाइल नमर अपडेट कर देगा और इंडियन पोस्ट में बेंक और यूनीन जो ओथरिटीज है UID ने इसके लिए समझोता किया है तो देखिए अब यहाँ पर आपको complete जनकारी बताते हैं और यहाँ रिजर्ट देख सकते हैं कितनी बार यह सर्च किया गया है सब कुछ आपको बिल्कुल वित्प्रूप के साथ में दिखाएंगे तो यहाँ पर दिखिए अधार न्यूज अपडेट यह काम अब घर बेटे होगा इस सेवा के लिए इंडियन पोस्ट पेमेंट वेंग और यूनिन जो अथरिटीज है UID ने हाथ मिलाया है यह सेवा 650 इंडियन पोस्ट पेमेंट वेंग नेटरुक्स से आपको मिलेगी पोस्ट में आपके घर पर आकर आपको आधार का मुबाइल आपके जो आधार का फोन नमर है वो अपडेट करेगा अब आपको आधार में अपना मुबाइल नमर अपडेट कराने के लिए आधार सेंटर नहीं जाना पड़ेगा यह काम आप घर बेटे हो जाएगा पोस्ट में आपके घर आकर आपका मुबाइल नबर अपडेट कर देगा इंडिएन पोस्ट पेमेंट लाग और यूनिक औरिकेशन ओटिरिटीज ओफ इंडिया ने इसके लिए समझोता किया है इसके तेट पोस्ट मेन आधार कार्ड के मुबाइल नमर अपडेट करेंगे ये सेवा 650 पोस्ट पेमेंट्स बेंग के नेटरक 1.46 लाग पोस्ट मेन और ग्रामिन डाक सेवक के जरिये अपलद होगी I.B.P.V के मेनेजर डाइरेक्टर M.C.O. जे वेंगेट राममू ने मंगलवार को कहा पोस्ट अपिस के व्यापक नेटरक पोस्ट मेन और GDS के जरिये UID के मुबाइल नमर अपडेट सर्विस से उन इलाकों को भी सेवा उपलद हो सकेगी जहां वेंगों की सेवाएं उपलद नहीं हो अभी शिरिफ IIV मुबाइल अपडेट सर्विस उपलद करा रहा है यह बहुत ही जल्द अपने नेटरक के माद्यम से बच्चों का इंटरूमेंट सर्विस भी सरूख करेगा इस साल 31 मारतक देश के लोगों को 128.99 में करोड आधार कार्ट जारी किये जातुके हैं तो आप देखिए इस परकार से यहाँ पर यह सर्विस काम करने वाली है और जल्द ही यह सर्विस लाइब हो जाएगी और UID की जो ओपिस के लिए वेबसाइट है वहाँ पर यह सर्विस आपको देखने को मिलेगी वहाँ से आपको इस परवोजोब करेंगे और उसके बाद में आपके जो नियस्ट पोस ओपिसीया डाकर है आप देख सकते हो और जानकारी हमने आपको क्लियर ली उमीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया हो यहाँ पर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक टो चैनल को सस्क्राइब करें और बेर नोटिशन ओन को मेरते हैं एक और ऐसे ही लेट